हेलो एवरीवन आज की हमारी रेसिपी है Hasselback Potatoes ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं इजी भी है बनाना और ये एक अच्छा साइड डिश भी हो सकता है। या आप ग्रिल चिकन या कोई डिप के साथ भी सर्व कर सकते ये जैसे भी खाओ, बड़े मज़े के लगते। इसके लिए हमने कुछ बेबी पटेटोज़ लिया है। इसे हम अच्छे से पील कर लेंगे और वॉश करेंगे। वॉश करने के बाद हमने इसमें कुछ कट्स लगाए। अभी हम आपको इसे कट करने की ट्रिक बताते। यहाँ पे एक टेबल स्पून लेना है। टेबल स्पून में हम यहाँ पे एक पटेटो रखेंगे और इसमें हम कट्स लगाएँगे। टेबल स्पून में पटेटो रख के कट करने से हमारा बेस नहीं कट होएगा। इसी तरीके से हमें सारे पटेटोज़ कट कर लेने। हमें सिर्फ़ ऊपर की तरफ़ कट्स चाहिए, पूरे बेस तक नहीं। अभी हम एक बेकिंग की डिश लेंगे, उसे हमें अच्छे से बटर से ग्रीस कर लेना है। उसमें हम अपने सारे पटेटोज़ अरेंज करेंगे और उसे भी बटर से ब्रश कर लेंगे। यहाँ पे हमारे सारे पटेटोज़ ग्रीस हो चुके। अभी इस पर हम सॉल्ट स्प्रिंकल करेंगे और साथ ही थोड़ा पेपर भी स्प्रिंकल करेंगे। यहाँ पे हमने ओवन प्री हीट कर लिया था 180 डिग्री सेल्सियस पे फॉर 10 मिनट्स और अभी हम ये पटेटोज़ 25 मिनट्स के लिए बेक होने देंगे ओवन में। यहाँ पे 25 मिनट्स के बाद हमारे पटेटोज़ ऐसे लग रहे जहाँ पे हमारे कट्स और अच्छे से दिख रहे एंड हमारा पटेटो भी eight seventy percent seventy seventy five percent हो चुका है। अभी हम दोबारा से बटर ब्रश करेंगे इस पर और अपने चॉइस की सीजनिंग स्प्रिंकल करेंगे। यहाँ पे हमने इटालियन स्प्रिंग सीजनिंग स्प्रिंकल किया है। इटालियन हर्ब्स अभी हम डालेंगे थोड़े से कोरिएंडर लीफ पाउडर और लास्ट हम पेरी पेरी डाल रहे हैं। यहाँ पे हमने थ्री फ्लेवर्स के बनाए। आप अपनी चॉइस की सीजनिंग डाल सकते हैं। और इसे हम फिर से ओवन में रखेंगे for twenty minutes, fifteen to twenty minutes, जब तक पटेटो हो जाएगा और ऊपर डल गोल्ड कलर आना चाहिए।
और ये नेक्स्ट ट्वेंटी मिनट्स के बाद ये हमारे पोटैटोज़ रेडी है खाने के लिए। आप देख सकते हैं इसके कट्स भी कितने अच्छे से डिफाइन हो चुके हैं एंड गोल्डन कलर भी आ गया है, डल गोल्ड। ओके, और अगर हमारे आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो do like, share and subscribe to my channel. Thank you, bye.